Bhagalpur में आस्था का महापर्व छठ पूजा उदयमान भगवान भास्कर को अर्घ देने के साथ संपन्न हो गया। भगवान सूर्य को अर्घ देने के बाद छठ व्रतियों ने 36 घंटे का निर्जला व्रत भी विधिवत खत्म किया। इस दौरान श्रद्धालुओं ने अपने आराध्य भगवान सूर्य से सुख समृद्धि की प्रार्थना की। Bhagalpur के पुल घाट, सीढ़ी घाट, बाबा बूढ़ानाथ घाट, खंजरपुर घाट सहित अन्य कई घाटों पर भगवान भास्कर को अर्घ देने के लिए श्रद्धालुओं की काफी भीड़ देखी गई। पिछले कई घंटों से निर्जला व्रत रखकर छठ व्रतियों ने अपने आराध्य को खुश रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी। छठ व्रतियों के अलावे अन्य महिलाएं भी पानी में खड़ी होकर सूर्य देव की आराधना कर रही थी। इसके पश्चात महिलाओं ने विधि विधान से पूजन कर एक दूसरे को सिंदूर पहनाकर अमर सुहाग के लिए सूर्यदेव से प्रार्थना की। गंगा घाटों पर आस्था की अविरल धारा बह रही थी। गंगा घाटों के अलावा हर घर में छठ मैया के भजनों से वातावरण में आस्था की सुगंध घुल गई। प्रातः सात बजे तक पूजा संपन्न होने के बाद गंगा नदी के घाटों से लोगों का लौटना शुरू हो गया। उससे पहले बुधवार की शाम में गंगा घाट पर अस्ताचलगामी सूर्य को प्रथम अर्घ्य देने के लिए व्रती और उनके परिजन जुटे हुए थे। कई गंगा घाट के अलावे कई स्थानों पर कृत्रिम तालाब में भी पवित्र छठ पूजा मनाया गया, जबकि कई लोगों ने अपने घर की छत पर ही सीमित रूप से कृत्रिम तालाब का निर्माण किया था। Bhagalpur के तमाम गंगा घाटों पर छठी मैया के गीत गूंज रहे थे। महिलाओं की टोली में छठी माँ की गीत गाई जा रही थी। कोई छठी माई के घटवा पे आजन बाजन तो कोई पहले पहल हम कैनी छठ मैया व्रत त्योहार, छोड़ नौकरी के जल्दी घरवा आई ये बलम जी, उगा हो सूर्यदेव सहित कई प्रकार के गीत गा रही थी। लाउड स्पीकर पर भी छठ गीत बज रहे थे। सूर्य को अर्घ देने के बाद श्रद्धालु भक्ति भाव से विभोर होकर जमकर झूमे। प्रकृति को समर्पित छठ महापर्व को लेकर Bhagalpur के विभिन्न गंगा तटों पर सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए थे। Bhagalpur के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन और एसएसपी निताशा गुड़िया समेत कई आला अधिकारी पूरी व्यवस्था की मॉनिटरिंग खुद कर रहे थे। विभिन्न गंगा तटों पर एसडीआरएफ की टीम किसी अनहोनी की आशंका से निपटने को लेकर इंस्पेक्टर गणेश जी ओझा के नेतृत्व में तैनात दिखी। इस प्रकार शुद्धता, स्वच्छता और प्रकृति को समर्पित लोक आस्था का महापर्व छठ का समापन Bhagalpur सहित पूरे प्रदेश में उत्साह के माहौल में संपन्न हो गया। चार दिनों तक चलने वाले लोक आस्था का महापर्व छठ के अंतिम दिन गुरुवार को उदीयमान सूर्य को अर्घ दिया गया। श्रद्धालु और छठ व्रती अहले सुबह से ही गंगा तट पर सूर्योदय के इंतजार में गंगा तट पर ही रहे। जैसे ही सूर्योदय हुआ, श्रद्धालुओं की भीड़ अर्घ देने गंगा तट पर उमड़ गई। बिहार, झारखंड सहित अन्य पड़ोसी राज्यों से भी श्रद्धालु छठ मनाने सुल्तानगंज गंगा घाट पहुंचे। छठ महापर्व को लेकर शहर से गांव तक वातावरण छठमय हो गया था।
शहर रोशनी से जगमगा रहा था। छठ घाट तक जाने वाले सभी रास्तों को आकर्षक लाइट और झालर से सजाया गया था। वहीं गंगा घाट पर आने वाले श्रद्धालुओं को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत न हो, उसको लेकर नगर परिषद के द्वारा गंगा घाटों पर बैरिकेडिंग की गई थी। श्रद्धालुओं के लिए बिजली, पानी, शौचालय, महिलाओं को वस्त्र बदलने के लिए चेंजिंग रूम सहित अन्य चीजों की व्यवस्था नगर परिषद के द्वारा की गई। स्वास्थ्य विभाग की ओर से चिकित्सीय दल और एंबुलेंस की व्यवस्था की गई। सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी उठाते हुए सुल्तानगंज थाना अध्यक्ष लाल बहादुर मोर्चा संभालते हुए पूरे मेले की मॉनिटरिंग करते हुए पल पल गंगा घाटों की खबर ले रहे थे। गंगा घाटों पर श्रद्धालुओं की सुरक्षा को लेकर एसडीआरएफ की टीम तैनात की गई थी। सुल्तानगंज विधायक प्रोफेसर ललित नारायण मंडल, सभापति नीलम देवी सहित कई जनप्रतिनिधि व पदाधिकारी ने गंगा घाट पर पहुंचकर उदयमान सूर्य को अर्घ दिया और इस प्रकार सूर्योपासना के महापर्व की समाप्ति हुई। एक और लोग छठ पर्व मनाने की तैयारी में थे, वहीं उदयमान भगवान भास्कर को अर्घ देने के लिए विभिन्न छठ घाट पहुंच रहे थे। वहीं अचानक एक बच्चे की डूबने की सूचना से पूरा माहौल ही बदल गया। पूरा मामला नाथनगर के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र का है, जहां मिर्जापुर घाट पर एक 10 वर्षीय बच्चे की डूबने से मौत हो गई। बताया गया कि वह पूरे परिवार के साथ मिलकर छठ मनाने मिर्जापुर घाट गया हुआ था। वहीं अर्घ देने के बाद वह नहाने चला गया और पैर फिसल जाने के बाद वह अनियंत्रित होकर गहरे पानी में चला गया। तभी किसी की नजर उस पर पड़ी तो तैराक की मदद से उसे बाहर निकाला गया। इलाज के लिए निजी क्लिनिक में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृतक की पहचान नया टोला मिर्जापुर के पिंकू यादव के सबसे छोटे पुत्र प्रियम कुमार के रूप में हुई है। मृतक सबसे छोटा लड़का था। घटना की सूचना मिलने पर पहुंचे स्थानीय पुलिस ने सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मामले पर नाथनगर अंचलाधिकारी स्मिता झा ने पहुंचकर परिजनों को हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। जगदीशपुर प्रखंड अंतर्गत बजानी गांव में बिहार सरकार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन भाजपा कार्यकर्ताओं से मिलने पहुंचे, जहां शाहनवाज हुसैन का उनके कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। कहने को तो छठ पूजा के शुभ अवसर पर उनका आगमन हुआ, लेकिन इनका संदेश कहीं न कहीं राजनीतिक था। शाहनवाज हुसैन ने बताया कि पार्टी ने मुझे टिकट नहीं दिया, फिर भी मैं एक समर्पित कार्यकर्ता की तरह पार्टी में बना था और तमाम कार्यकर्ता का अभिनंदन करते उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी देश की सबसे अच्छी पार्टी है, जहां सेवक को हमेशा सेवा का लाभ मिलता है। वो किसी भी दल से चुनाव नहीं लड़े, फिर भी उन्हें पार्टी ने महत्व दिया, प्रवक्ता बनाए रखा, मंत्री का दर्जा दिया। जब वो मंत्री थे तो उनके द्वारा पास की गई कई योजनाओं को मूर्त रूप दिया गया। कार्यकर्ताओं के स्वागत से वे स्वयं अभिभूत थे और आम कार्यकर्ताओं द्वारा भी उनका भव्य स्वागत किया गया। सबसे पहले फूल माला से प्रखंड अध्यक्ष के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने उन्हें फूल माला पहनाया। उसके बाद बैजानी गांव में उनका स्वागत किया गया, जहां कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग भी ली गई। अवसर पर भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष नभय कुमार चौधरी, भाजपा जिला उपाध्यक्ष दिलीप निराला, भाजपा जिला उपाध्यक्ष विपुल कुमार, भाजपा नेता विनोद सिन्हा, चांद आलम, अनिमेश घोष, बैद्यनाथ मंडल, मनोज शाह, प्रभाकर झा, तपन कश्यप, रजनी कुमार सहित सैकड़ों कार्यकर्ता एवं ग्रामीण उपस्थित थे।
है ना? पहले लालटेन ऐसे जलता था तो नीचे में अंधेरा होता, लेकिन जो एलईडी होता है ना, ऐसे जलता है। सबसे पहले जो नजदीक होता है उसको रोशनी ज्यादा जलनी है। तो डिबिया लालटेन की तरह जलना है कि एलईडी की तरह?
एलईडी की तरह।
पूरे बिहार को एक नजर से देखना है। और जो भागलपुर का पुराना जिला है वो झारखंड बॉर्डर से लेके नेपाल बॉर्डर तक भागलपुर जिला होगा। पुराने आदमी धनंजय बाबू को सब याद रहता है। ये नए पुराने के मिश्रण है। ये पुराना चीज भी जानते हैं और नया चीज भी जानते हैं। और सुपौल भी उसी जिले में था। भाई हम लोग कोई अलग जिले के आदमी थोड़ी हैं। तो चुनाव में लोग कह देता इस पार का है।
Lalit Kumar Smriti football challenge cup 2021 का फाइनल मुकाबला गुरुवार को सुल्तानगंज के गनगनिया रेलवे स्टेशन मैदान पर मुंगेर शीतलपुर की टीम बनाम इलेवन स्टार मुबारचक टीम के बीच खेला गया। पहले हाफ में 30 मिनट के खेल में 17 नंबर की जर्सी से शीतलपुर की टीम ने गोल कर इलेवन स्टार मुबारचक की टीम पर बढ़त हासिल की, जिसके बाद दोनों टीम ने लगातार गोल करने का प्रयास किया, लेकिन खेल के अंतिम क्षण तक शीतलपुर मुंगेर की टीम बढ़त बनाते हुए जीत हासिल कर ली। इस दौरान दर्शकों की दोनों टीम के खिलाड़ियों ने भरपूर मनोरंजन किया। निर्णायक की भूमिका में शशि कुमार और राहुल कुमार थे। वहीं man of the tournament Sitalpur की टीम की अंकित कुमार को गनगनिया पंचायत के पंचायत समिति सदस्य आशा जायसवाल ने पुरस्कृत किया। आज के मैच में मैन ऑफ द मैच का खिताब मुबारचक टीम के बलराम कुमार को स्थानीय मुखिया ओम प्रकाश पासवान ने पुरस्कृत किया। रनर और विनर टीम को कार्यक्रम में आए अतिथियों ने ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। आयोजन समिति के सदस्यों के द्वारा मुख्य अतिथि विधायक प्रोफेसर ललित नारायण मंडल को फूल माला व अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। उनके साथ वर्तमान मुखिया भावी प्रत्याशी सहित अन्य लोगों को आयोजन समिति के सदस्यों के द्वारा फूल माला व अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। इस दौरान खिलाड़ियों और खेल प्रेमियों को संबोधित करते हुए विधायक भावुक हो गए। उन्होंने कहा कि कॉलेज जमाने से ही हमने काफी समय खेल में बिताया। इस गांव से हमारा पुराना रिश्ता है। हम दोनों टीम को दिल से धन्यवाद देते हैं कि अपने खेल का परिचय देते हुए खेल प्रेमियों का भरपूर मनोरंजन किया और दोनों टीम ने बेहतर प्रदर्शन किया। छठ महापर्व को लेकर गंगा घाटों पर आने वाले श्रद्धालुओं को कोई परेशानी ना हो, उसको लेकर ग्राम रक्षा दल सह पुलिस मित्र की भी सुल्तानगंज पुलिस ने सहयोग ली। मेला के दौरान ग्राम रक्षा दल के जवानों को सीढ़ी घाट, जहाज घाट, अब्जूगंज, कमरगंज, जहांगीरा सहित अन्य घाटों पर तैनात की गई थी।
इस दौरान पिंटू कुमार, मिली कुमारी, वर्षा कुमारी, पूजा कुमारी, मुन्ना कुमार, जितेंद्र कुमार सहित दर्जनों ग्राम रक्षा दल के जवान मुस्तैदी के साथ मेला में अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहे थे। साथ ही ग्राम रक्षा दल पुलिस मित्र की ओर से समस्त सुल्तानगंज वासियों एवं छठ व्रतियों को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं भी दी गई।